भारतीय संस्कृति नारी को पूजना सिखाती है, लेकिन आज का भारतीय समाज भारतीय संस्कृति के इस पहलू को भूल चुका है। हमारा भारतीय समाज ये समझता है कि नए युग की नारी को नारी सशक्तिकरण की आवश्यकता नहीं है, वो सब तरह के अधिकार का उपयोग करके संतोषपूर्ण ज़िंदगी जी रही है। तो ये बस एक भ्रम है। हाँ, ये बात सच है कि आज की नारी को पहले की तरह पर्दा प्रथा या सती प्रथा जैसी कष्टपूर्ण तथा अन्यायपूर्ण प्रथाओं का पालन करना पड़ता था, लेकिन आज भी भारत के कुछ गाँवों में स्त्रियों को पर्दा प्रथा, सती प्रथा, बाल विवाह और बहुविवाह जैसी कुप्रथाओं का दंश झेलना पड़ रहा है। इसके अलावा संपूर्ण भारत में विभिन्न डिपार्टमेंट में भेदभावपूर्ण व्यवहार, मेहनत का कम वेतन मिलना, छेड़छाड़, रेप और अन्य प्रकार की समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। इस वीडियो में हम इसी बात पर जानकारी प्राप्त करेंगे, क्या भारत में नए युग की नारी की परिपूर्णता एक मिथक है। प्रस्तावना। इक्यावन पॉइंट अस्सी प्रतिशत पुरुष आबादी की तुलना में भारत में अड़तालीस पॉइंट बीस प्रतिशत महिला आबादी है। भारत की लगभग आधी जनसंख्या महिलाएँ हैं। इन वर्षों में हमने सार्वजनिक जीवन में महिलाओं को बढ़ते हुए देखा है। कार्यालयों में काम करना, अंतर्राष्ट्रीय खेलों में प्रतिनिधित्व करना, नौकरशाही, राजनीति, अंतर्राष्ट्रीय संगठन और बहुत कुछ। यह बदलाव सकारात्मक है और पहले से कहीं ज़्यादा तेजी से हो रहा है। लेकिन क्या ये केवल कागज में है या सच में ही भारतीय नारी आधुनिक भारतीय समाज में परिपूर्णता का अनुभव करती है? भारत में स्त्रियों के अधिकार जिसको हर स्त्री को जानना चाहिए। भारत में यह देखा गया है कि महिलाएँ अपने अधिकारों के बारे में ज़्यादा जागरूक नहीं हैं और समाज में यह स्थिति कई पीढ़ियों से लगातार बनी हुई है। महिलाओं के खिलाफ दुर्व्यवहार, उत्पीड़न, हिंसा, असमानता आदि के खिलाफ उनके अधिकारों के प्रभावी कार्यान्वयन के लिए हमारे पास कुछ विशेष कानून भी हैं, जैसे घरेलू हिंसा में महिलाओं का संरक्षण अधिनियम 2005, अनैतिक व्यापार रोकथाम अधिनियम 1956, दहेज निषेध अधिनियम 1961, महिलाओं का अश्लील प्रतिनिधित्व निषेध अधिनियम उन्नीस सौ छियासी, कार्यस्थल पर महिलाओं का यौन उत्पीड़न रोकथाम निषेध और निवारण अधिनियम 2013, हिंदू विवाह अधिनियम 1955 आदि। ये तो हुई विभिन्न धाराओं की बात। आइए जानते हैं कि भारतीय कानून महिलाओं को कौन कौन से अधिकार देता है। रख रखाव का अधिकार। रख रखाव में जीवन की मूलभूत आवश्यकताएं जैसे भोजन, आश्रय, कपड़े, शिक्षा, स्वास्थ्य देखभाल सुविधाएं आदि शामिल हैं। रख रखाव पत्नी के जीवन स्तर और पति की परिस्थितियों और आय पर निर्भर करता है। आपराधिक प्रक्रिया संहिता की धारा 125 1973 अपनी तलाकशुदा पत्नी को बनाए रखने के लिए पति पर एक दायित्व रखती है। जब पत्नी व्यभिचार में रहती है, बिना उचित कारण के अपने पति के साथ रहने से इनकार करती है, या जब दोनों आपसी सहमति से अलग अलग रहते हैं, पूर्वोक्त खंड के तहत कोई भी भारतीय महिला अपनी जाति और धर्म के बावजूद अपने पति से रखरखाव का दावा कर सकती है। समान वेतन का अधिकार। समान पारिश्रमिक अधिनियम उसी के लिए प्रदान करता है। यह एक समान प्रकृति के काम या काम के लिए दोनों पुरुषों और महिला श्रमिकों के लिए समान पारिश्रमिक का भुगतान सुनिश्चित करता है। भर्ती और सेवा की शर्तों के संदर्भ में लिंग के आधार पर कोई भेदभाव नहीं होगा।
गरिमा और शालीनता का अधिकार। मर्यादा और शालीनता महिलाओं के रत्न है, जो कोई भी उसको शील को छीनने और भंग करने की कोशिश करता है, उसे पापी माना जाता है और कानून बहुत अच्छी तरह से इसकी सजा देता है। आपराधिक कानून महिलाओं के खिलाफ किए गए अपराधों के लिए दंड का प्रावधान करता है, जैसे यौन उत्पीड़न धारा तीन सौ चौवन ए, उसके कपड़े उतारने के इरादे से हमला धारा तीन सौ चौवन बी, पीछा करना तीन सौ चौवन डी आदि। बलात्कार के मामलों में जहाँ तक संभव हो एक महिला पुलिस अधिकारी को प्राथमिकी दर्ज करनी चाहिए। इसके अलावा उसे सूर्यास्त के बाद और सूर्योदय से पहले एक महिला पुलिस अधिकारी द्वारा मजिस्ट्रेट की विशेष अनुमति के अलावा गिरफ्तार नहीं किया जा सकता है। घरेलू हिंसा के खिलाफ अधिकार 2005 में घरेलू हिंसा से महिलाओं के संरक्षण अधिनियम के अधिनियम के आधार पर प्रत्येक महिला घरेलू हिंसा के खिलाफ अधिकार की हकदार है। घरेलू हिंसा में न केवल शारीरिक बल्कि मानसिक, यौन और आर्थिक शोषण भी शामिल है। भारतीय दंड संहिता ऐसी महिलाओं को भी सुरक्षा प्रदान करती है जो घरेलू हिंसा का शिकार होती है। धारा चार सौ अट्ठानवे ए के तहत पति या उसके रिश्तेदारों को कारावास की सजा को जो तीन साल तक हो सकती है और जुर्माना हो सकता है। कार्यस्थल पर अधिकार, जिन स्थानों पर तीस से अधिक महिला कर्मचारी है वहाँ बच्चों की देखभाल और भोजन की सुविधा उपलब्ध कराना अनिवार्य है। विशाखा बनाम राजस्थान राज्य में माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने कार्यस्थल पर महिलाओं के यौन उत्पीड़न से सुरक्षा के लिए विशेष दिशा निर्देश निर्धारित किए थे, जिसके बाद सरकार ने 2013 में कार्यस्थल पर महिलाओं का यौन उत्पीड़न रोकथाम निषेध और निवारण अधिनियम 2013 नामक एक विशेष कानून बनाया। दहेज के खिलाफ अधिकार, शादी से पहले या बाद में दहेज निषेध अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ द्वारा दंडित किया जाता है। यह अधिनियम दहेज को किसी भी संपत्ति या मूल्यवान सुरक्षा के रूप में परिभाषित करता है जो एक पक्ष द्वारा दूसरे प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से दिए जाने के लिए सहमत है, लेकिन इसमें दहेज या महर शामिल नहीं है। उन व्यक्तियों के मामले में जिन पर मुस्लिम पर्सनल लॉ लागू होता है, यदि आप दहेज देते हैं, लेते हैं या देने या लेने के लिए उकसाते हैं तो आपको कम से कम पाँच साल की कैद और कम से कम एक हज़ार से लेकर पंद्रह हज़ार तक का जुर्माना भरना पड़ सकता है। मुफ्त कानूनी सहायता का अधिकार, कानूनी सेवा प्राधिकरण अधिनियम उन्नीस सौ सत्तासी के द्वारा आपको मुफ्त कानूनी सहायता पाने का अधिकार है, बजाय इस बात पर ध्यान दिए बिना कि आप स्वयं कानूनी सेवाओं का खर्च उठा सकते हैं या नहीं। जिला, राज्य और राष्ट्रीय कानूनी सेवा प्राधिकरण क्रमशः जिला, राज्य और राष्ट्रीय स्तर पर गठित है। कानूनी सेवाओं में किसी भी न्यायालय या ट्रिब्यूनल या प्राधिकरण के समक्ष किसी भी मामले या अन्य कानूनी कार्यवाही के संचालन में सहायता करना और कानूनी मामलों पर सलाह देना शामिल है। निजी रक्षा, आत्मरक्षा का अधिकार, जब आपको लगता है कि हमलावर आपकी मौत या गंभीर चोट पहुंचाने वाला है या बलात्कार, अपहरण या अपहरण करने वाला या यदि वह आपको एक कमरे में बंद करना चाहता है, आप तेजाब फेंकता है, फेंकने का प्रयास करता है, तो आप उस व्यक्ति को मार सकती है। यह अधिकार कानून से आपकी रक्षा करेगा। आधुनिक भारतीय समाज में स्त्रियों की स्थिति, सोलह प्रतिशत भारतीय महिलाओं ने बताया कि 2019 से 20 के सर्वेक्षण से पहले बारह महीनों में उन्हें व्यक्तिगत रूप से अपने लिंग के भेदभाव का सामना करना पड़ा था। भारत में किए गए एक अध्ययन में लगभग दस हज़ार महिलाओं पर 26 प्रतिशत ने अपने जीवन काल में पति पत्नी के शारीरिक हिंसा का अनुभव होने की सूचना दी। विवाहित या संघ में केवल बावन प्रतिशत महिलाएँ ही यौन संबंधों, गर्भ निरोधक उपयोग और स्वास्थ्य देखभाल के बारे में स्वतंत्र रूप से अपने निर्णय लेती है। लिंग भेदभाव से जुड़ी उपेक्षा के कारण भारत में हर साल पाँच साल से कम उम्र के अनुमानित दो लाख उनतालीस हज़ार लड़कियों की मौत हो जाती है। मार्च 2019 में प्रकाशित मोनिस्टर सैलरी इंडेक्स के अनुसार भारत में महिलाएँ पुरुषों की तुलना में 19 प्रतिशत कम कमाती है। आधुनिक भारत में महिलाओं की स्थिति एक तरह का विरोधाभास है। एक और जहाँ वह सफलता की सीढ़ी के शिखर पर है, वहीं दूसरी ओर अपने ही परिवार के सदस्य द्वारा अपने ऊपर की गई हिंसा को चुपचाप सह रही है। अतीत की तुलना में आधुनिक समय में महिलाओं ने बहुत कुछ हासिल किया है, लेकिन वास्तव में उन्हें अभी महिलाओं ने अपने घर का सुरक्षित क्षेत्र छोड़ दिया है और कॉरपोरेट संस्कृति का हिस्सा बन गई है। भारत में आज की महिलाओं की स्थिति और स्थिति आधुनिक भारतीय समाज में काफ़ी बदल गई है। महिलाओं के प्रति भेदभाव के बिना भारतीय कानून बनाए जा रहे हैं, जिसके परिणाम स्वरूप भारतीय महिलाएँ हमारे समाज में कुछ स्थान प्राप्त कर रहे लेकिन भारत में अभी भी भारत के लिंग अनुपात से पता चलता है कि भारतीय समाज अभी भी महिलाओं के प्रति पूर्वाग्रह से ग्रसित है। यौन हिंसा, सुरक्षा के मुद्दे अभी भी उन्हें चिंतित करते हैं। आधुनिक भारतीय समाज में स्त्रियों की समस्याएँ। आधुनिक भारतीय समाज में स्त्रियों की निम्न समस्याएँ हैं। लिंग असमानता कई अध्ययनों से पता चलता है कि पेशेवर और गैर पेशेवर दोनों तरह की महिलाएँ लैंगिक पूर्वाग्रह के कारण भारी तनाव का अनुभव करती हैं। यद्यपि महिलाओं ने पुरुषों के समान कार्य के विभिन्न क्षेत्रों में अपनी सर्वश्रेष्ठ क्षमता साबित की है, फिर भी वे अपनी घरेलू जिम्मेदारियों पर अपनी पकड़ बनाए हुए हैं। महिलाओं को उनकी कड़ी मेहनत के बावजूद उनके कार्य क्षेत्र में दूसरा महत्व दिया गया है। कम क्षेत्र की महिला हितैषी है। हाल ही एक रिपोर्ट के अनुसार देश में अधिकांश महिलाओं के स्वामित्व वाले व्यवसाय कम राजस्व वाले क्षेत्रों में काम करते हैं, जबकि पुरुष अधिक लाभदायक क्षेत्रों जैसे विनिर्माण, निर्माण और इसी तरह के क्षेत्रों को नियंत्रित। कन्या भ्रूण हत्या। कन्या भ्रूण हत्या एक बच्चे को गर्भपात करने का कार्य है क्योंकि यह महिला लिंग का है। भारत में लिंग चयनात्मक गर्भपात एक बड़ी समस्या है। चिकित्सा पेशेवर द्वारा गर्भपात की संख्या इतनी बढ़ गई है कि आज यह एक उद्योग बन गया। भले ही यह कानून द्वारा दंडनीय हो, कन्या भ्रूण हत्या नवजात या जीवन के पहले कुछ वर्षों के भीतर एक लड़की की हत्या करने की क्रिया है। यह सक्रिय रूप से हो सकता है, दम घुटने से हत्या करना, जहर देना आदि। ऐसा इसलिए क्योंकि भारत में बेटों को उत्तराधिकार और वंश चलाने के वाले की तरह देखा जाता है और यह माना जाता है कि बेटी तो दूसरे के घर चली जाएगी और बुढ़ापा आने पर बेटा ही अपने माता पिता की देखभाल करेंगे। इसके अलावा बेटे अंतिम संस्कार की व्यवस्था की ज़िम्मेदारी लेते हैं क्योंकि यह कार्य महिलाओं के लिए उपयुक्त नहीं माना जाता है। शादी। भारतीय समाज इतना दोगला है कि किसी बच्ची को पर्याप्त पढ़ाई के अवसर देने की अपेक्षा उसकी छोटी उम्र में ही शादी कर देते हैं। जी हाँ, आज के आधुनिक भारत के कई गाँव में ये परंपरा है। यूनिसेफ के अनुसार शुरुआती विवाह से जुड़े छप्पन प्रतिशत मामले ग्रामीण भारत में और उनतीस प्रतिशत शहरी क्षेत्र में होते हैं।
वहीं शहरों में मध्यम वर्गीय परिवारों में लड़की थोड़ा बड़ी नहीं हुई तो उसको एक निश्चित उम्र तक ही डेडलाइन दे दी जाती है। इतनी साल तक नौकरी पाओ तो पाओ, नहीं तो शादी करो। दहेज, हमारा भारतीय समाज इतना दोगला है कि एक स्त्री जब अपने लड़के की शादी करती है तो ज़्यादा से ज़्यादा दहेज की मांग करती है। वहीं स्त्री जब लड़की रहती है तो दहेज विरोधी बन जाती है। वास्तव में भारत में आधे से अधिक दहेज प्रताड़नाएँ और हत्याएँ तो लड़की के ससुराल की स्त्रियाँ ही करती है। जिस दिन एक स्त्री दूसरी स्त्री की मजबूरी और मनोदशा समझ जाएगी, उसी दिन से भारत में दहेज हत्याएँ और प्रताड़नाएँ कम हो जाएँगी। शिक्षा, स्त्री शिक्षा आज भी भारत के लिए एक अनसुलझा मुद्दा बना हुआ है, विशेषकर गाँव में। गाँव में ज़्यादातर लड़कियों को सरकारी स्कूलों तक ही शिक्षा दी जाती है, इसके बाद उनको घर के काम में लगा दिया जाता है। अगर शिक्षित परिवार है तो लड़कियों को सामान्य ग्रेजुएशन करवा दिया जाता है, बस इसके बाद उनकी शादी कर दी जाती है। तस्करी, गुलामी, वैश्यवर्ती, तस्करी, गुलामी, वैश्यवर्ती आदि के लिए भारत में हर साल हजारों लड़कियों का अपहरण किया जाता है। विडंबना यह है कि भारत में कुछ राज्यों में शादी करने के लिए पर्याप्त लड़कियाँ महिलाएँ नहीं हैं, तो उसके परिणामस्वरूप अन्य राज्यों या बांग्लादेश या नेपाल जैसे देशों से महिलाओं या लड़कियों का अपहरण किया जाता है और बदले में लड़की के परिवार को पैसे दिए जाते हैं। भारतीय समाज में स्त्रियों की निम्न दशा के कारण, भारत में स्त्रियों की निम्न दशा के मुख्य कारण है गरीबी। यह पितृसत्तात्मक भारतीय समाज में स्त्रियों की निम्न दशा का मूल कारण है, क्योंकि पुरुष समकक्ष पर आर्थिक निर्भरता अपने आप में लैंगिक असमानता का कारण है। कुल तीस प्रतिशत लोग गरीबी रेखा से नीचे रहते हैं और इनमें से सत्तर प्रतिशत महिलाएं। इसके अलावा गांव में लड़कियों को कम शिक्षा उपलब्ध करवाना और जल्दी शादी कर देना, ये सब गरीबी की वजह से ही होता है। निरक्षरता, लिंग भेदभाव भारत में लड़कियों के लिए शैक्षिक पिछड़ेपन को जन्म दिया था। यह एक दुखद वास्तविकता है कि देश में शैक्षिक सुधारों के बावजूद भारत में लड़कियों को अभी भी सीखने के अवसर से वंचित रखा गया है। मानसिकता बदलने की जरूरत है और लोगों को लड़कियों को शिक्षित करने के लाभों को समझने की जरूरत है। एक शिक्षित पढ़ी लिखी महिला यह सुनिश्चित करती है कि अन्य सदस्यों, विशेषकर घर के बच्चों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा मिले। हमारे भारतीय समाज में पितृसत्तात्मक व्यवस्था, भारत में सामाजिक और पारिवारिक जीवन पर पुरुषों का वर्चस्व है। यह पिछले युगों से मामला रहा है और अधिकांश घरों में इसका अभ्यास जारी है। यद्यपि यह मानसिकता शहरीकरण और शिक्षा के साथ बदल रही है, फिर भी परिदृश्य को स्थायी रूप से बदलने के लिए अभी भी एक लंबा रास्ता तय करना है। सामाजिक रीति रिवाज और विश्वास, आज तक बहुत से परिवारों में एक पुरुष बच्चे को प्राथमिकता दी जाती है और बेटी के प्रति बेटों में विशेष रूप से व्यापारिक समुदायों में आर्थिक, राजनीतिक और अनुष्ठानिक संपत्ति माना जाता है, जहाँ बेटियों को देनदारियां माना जाता है। रीति रिवाज का ये परिणाम है कि आज भी राजस्थान के कई इलाकों में बाल विवाह प्रचलित है। महिलाओं में जागरूकता की कमी, अधिकांश महिलाएं अपने मौलिक अधिकारों और क्षमताओं से अनजान हैं। उन्हें इस बात की बुनियादी समझ ही नहीं है कि सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक ताकतें उन्हें कैसे प्रभावित करती हैं। वे उन सभी भेदभावपूर्ण प्रथाओं को स्वीकार करते हैं जो परिवारों की परंपरा और सामाजिक मानदंडों के नाम पर मुख्य रूप से उनकी अज्ञानता और अनभिज्ञता के कारण पीढ़ी से चली आ रही है। पूरे भारत में लिंग आधारित भेदभाव को तभी रोका जा सकता है जब लड़कियों को जीवन में सीखने और बढ़ने के अवसर से वंचित न किया जाए। लड़कों की तरह लड़कियों को शैक्षिक अवसरों के मामले में जीवन में एक अच्छी शुरुआत मिलनी चाहिए। इससे उन्हें आर्थिक स्वतंत्रता प्राप्त करने में मदद मिलेगी और उन्हें अपने और उस समाज के उत्थान में योगदान करने के लिए उचित रूप से सुसज्जित होने में मदद मिलेगी, जिसका वे हिस्सा है। उपसंहार, भारतीय संस्कृति में नारी को देवी कहा जाता है और हमारे उपनिषदों में लिखा है कि जहाँ नारी की पूजा होती है वहाँ पर ईश्वर निवास करते हैं। लेकिन आज के आधुनिक भारतीय समाज में देवी को संज्ञा न दो, बस उनको स्त्री ही बने रहने दो और उससे मानव जैसे व्यवहार करो। आज का आधुनिक भारतीय समाज चाहे जितना विकास कर लिया हो, लेकिन अब भी सोच पुरानी है। हमारे भारत में उस दिन स्त्रियों को परिपूर्णता का एहसास होगा जिस दिन भारतीय समाज अपनी सोच बदलेगा और इस दिशा में भारत की युवा पीढ़ी तथा खुद लड़कियों को सजग होना पड़ेगा, तभी भारतीय समाज एक समान समाज कहलाएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय।